आज आप सत्यकार मैं हूं डॉक्टर नेजला शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा चैनल सजर्मिगा है साथ हूं आज आपको मैं जोतिस और वास्तु सास्त्र से सम्मनित छोटे-छोटे टिप्स दूंगी यदि आप इन टिप्स को अपनाते हैं तो आपकी पूरी दिन चरिया सुर्य वर्स्तित, सुचारू और बड़ी खुसनमा बुल देगी आप अपने दिन की दिन चरिया की शुरुआत कैसे करें यह मैं आपको बताऊंगी साथियों सबसे पहले तो आपको सुर्योदय के पहले उठ जाना चाहिए यदि आप सुर्योदय के बाद तक सोते रहते ह तो सुर्य देता का अपमान होता है, सुर्य देव तेज के देता है, इससे आपके तेज में कमी आती है और यदि आप सुर्योदय के पहले उठ जाते हैं तो आप देखेंगे कि उस समय का जो वातवरार होता है बड़ा खुसनुमा, हलका, एनर्जेटिक महाल और ऑक्सिजन प्रेस होती है, तो जब आप कभी भी आप के दिसा वेरे उठते हैं, सुर्योदय के पहले उठते हैं, तो आप पाएंगे कि आपके पूरी दिन चरिया है, उसमें आप अपने आपको एनर्जेटिक, खुश मिजाजी और अच्छा हलका मैसूस करेंगे, इस साथ में आपको यही कहूंगी कि आप सुर्योदय के पहले उठते हैं, उसके बाद जैसे ही आपके सुबानी खुलती है, आप अपने बिस्तर पर उत्तर या पूरो दिसा की तरफ मूँ करके बैच जाएं, और अपने दोनों हथेलियों को इस तरह फैलाने, फैलाने के बाद मैं आपको एक हिस्तो के दर्सन बड़ी स्वध्धा और बड़े प्रेम से करें, मैं मन्तर खेती हूं करागरे वस्ते लक्ष्णी करमद्दे सरस्वती करमूले तुम गोविन्दा प्रभाते कर दर्शन मैं मंत्र को गुहाती हूँ कराग्रे वस्ते लक्ष्मी करमद्धे सरस्वती करमूले तूट गोविंदा प्रभाते कर दर्शन इस मंत्र का अठ है करके मूल भाग, करके अगर भाग में मा लक्ष्मी का वास होता है करके मद्ध भाग में मा सरस्टी का वास होता है और करके मूल भाग में परंपितक पर्मिश्वर का वास होता है आप जब सुबा बड़ी स्रद्धा और बड़े प्रेम से अपने हथेली का दर्शन करते हैं तो आप अखिल ब्रह्मान के दर्शन कर लेते हैं ब्रह्म्रा विष्णु महश Siuk ke दर्शन कर लेते हैं इसके बाद अपने हत्यन्यों को कुन लीजए चुनने के बाद दोनुन हत्यद्य को रब कीज़े्ये और अपने के लेते वे पूरे सीर पर हाथ ऐसा खिर लिए इससे यदि आप अपने हथेलियों को रगड़ते हैं तो इससे एक एनर्जी पर होती है और वो परम्पिता परमेश्वर के आसिर्वा स्वरूप उस एनर्जी को जब हम अपने चेहरे से लेके सीर तक फिलाते हैं तो हम रिचार्ज हो जाते हैं और हमारी पूरी दिन चरिया एनर्जेटिक गुज़ती है उसके बाद साथम्हों आप अपने इष्ट देवता को आप जिस भी देवी देवता को मांते हैं उन्हें प्रणाम कर लीजिए धृतिमा को प्रणाम कर लीजिए अपने माता-पिता और पित्र देवा को प्रडाम कर लीजे उसके बाद अपना दाहिने पेर आके बढ़ाएए किन्तु आप अपने दाहिने पेर को सीधे जमीन पर नंगे पेर मत रखेगा क्योंकि आप काफी समय से सोई रहते हैं और आपका एनरजी लेबल और जमीन का एनरजी लेबल में काफी डिफ्रेंस होता है यदि आप नंगे पेर जमीन को तच करते हैं तो एक अनबैलेंस होता है एक असंदरण की इस्तित यूद्पन होती है एक जटका आपके सरीर को लगता है आपको पता नहीं चलता किन्तु इसका आपके सरीर पर नकरात्म क्रभाव करता है उसके बाद आप सबसे पहले अपन बिस्तर दिख्रा छोड़ देते हैं तो आपके पूरी दिन चरिया आवववस्थित बुज़रेगी बिस्तर आवववस्थित होने से आपका बुद्ध गरखराब होता है और बुद्ध से आपकी बुद्धी और आपको फैनेंसियर अर्चन आती है नौकरी विवशाय में अर्चन आती है विस्तर समयतने के बाद मैं आपको बताओंगी कि आप रात को सोते समें किसी जल भरकर और ऑपने सिरहाने रख लिजे ? wrap अच्छा हो आप कौपर या तांबे का पात्रे लीजे और उसमें जल भर कर उसको रख दीजिए विस्तर समेटने के बाद आप उस जल को उठाइए उसमें चुपकी भर हल्दी डालिए और उससे अपने मुखी द्वार पर ठ्षड़ दीजिए इसे घर का कोई भी सदस कर सकत होता है इसे मा लक्ष्मी का अगवन होता है इसके बाद साथ हो आप पाल्थी मोड कर जमीन पर बैठ जाएए और कम से कम 3-4 गिलास पानी घूट-घूट करके सीप-सीप करके पी लीजिए मैं जानती हुँ साथियों एक बार में आप 3-4 गिलास पानी नहीं पी सकेंगे आ आप इस्तार्टिंग में 1-2 गिलास से शुरू कीजिए और उसको 4 गिलास पर ले आईए आपको यह पानी बासीमू बीना भ्रस के पीना है जमीन पर पाल्थी मोर कर पीना है और आपको सीप-सीप पीना है जब आप आप यह पानी पिये तो गिहों के दाने के बराबर इक चूने कर टुकड़ा भी साथ में निकल जाए इस ते इस चूने के टुकड़े के साथ जब पानी अपन पीते हैं तो हमारे पूरे एलिमेंटिक के नाल की पूरे पाचन तंजर की सफाई हो जाती है जिस प्रकार हम नाली में कोई नाली जाम होता है तो उसमें पानी फेकते है तो नाली का कच्रा साफ हो जाता है उसे प्रकार चुने के साथ हम पानी पीते हैं तो हमारे पूरे एलिमेंटिक नाल के सफाई हो जाती है इसके बाद आप 20 मिनट के बाद गर्मी का देने बहुत अच्छा हो आप चाथ पी लिजे चाथ के पीने से भी पूरे शरीर की सफाई हो जाती है इसके बाद साथियों आप सबसे पहले पंचियों को दाना डाल लिजे तेल चुपरी रोटी गाए और कुट्णों को खिलाए बहुत लोग कहते हैं मीथी रोटी या रोटी में गूर डालकर गाए को खिलाना चाहिए किन तो मैं कहती हूँ आप रोटी में चुपकी भर नमक डालकर आप गाए को खिलाए इससे आपके जीवन की अर्चने परशानियां से आपको मुक्ती मिलेगी आप यदि लंबे समय से बीमार हैं तो इसमें आपको रहत मिलेगी उसकी बात साथियों आप मौनिंग वाक पर जाते हैं तो बहुत अच्छी बात है आपको मौनिंग वाक पर जाना चाहिए थोड़ी जब पहलना चाहिए और आपको 10 या 20 मिनट ध्यान पर बैठना चाहिए आप या तो पहले मौनिंग वाक पर जाए या पहले ध्यान पर ब कोनली आजागरित हो जाती है तो आपके डीन त्यों सबस normalmente uh लेते हैं और तादत में परम ऍयांन पर बैठेंगे तो आपको सफलता अपने कोई नहीं रोख सकता आप जिस भी काम में हाट डालेंगे उसमें आपको सफलता प्राप्त होगी आप जहां भी जाएंगे आपके चेहरे में एक ताज तेज होगा और आपको सम्मान मी लगा नासा के वग्यानिकों ने भी यसिद्ध कर दिया है कि ध्यान में बैटने से हमारे सरीर के ओरा में व्रिद्धि होती है इसलिए आपको ध्यान को रोज नहीं पूर से विसमें ध्यान पर जरूर बैटना चाहिए इसके बाद साथ में आप इस्तान करने जाए इस्तान के जल मे कमें कुछ बुने गंग दो मिलाने दोर से बालती के पानी में उंगलीओं से इस तरह रिभूज बनाले टो रिभूज बनाने के बाद कि अंदर ह्रीम सब्थ लिखे उंग्ली के बाद के लिएyy पूझा करते हैं और उसपे फूल चण्णाते हैं दूर। मैं आपको उपाँंगी। अर्पित करते हूं से सारे फूल मैं वहीं से महांसिक रूप से भगवान को अर्पित कर देती हूं पेड़ में लगेवे पॉढ़ों में लगेवे हूं पुस्व मैं भगवान को महांसिक रूप से अर्पित कर देती हूं इससे पूरे दिन और फूल ताजा रहकर महकते रहते आप सहर रूप से जीवन हो जाना चाहते हैं आप लंबे समय तक एनर्जी बने रहे हैं आपके सरीन में एनर्जी लिवल बना तो मैं आपसे यही request करूँगी कि आप nature के अधिक से अधिक नजदिक रहे nature को अपनाईए nature को अपने जीवन में शामिल कीजे तो साथियों यदि आपको मेरी अजान करी अच्छी लगी हो मेरा यह वीडियो पसंद आया हो तो प्रिप्या लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें और आप यदि मेरा लेटेस्ट वीडियो जल्दी पाना चाहते हैं तो बेल आइकोन को दबाना न भूले साथियों आप कमेंट करना भी न भूले साथियों इतना कहकर मैं अब अगली अगली मुलकात तक आपसे विदा लेती हूँ जेहिं